हेलो फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन 2018 में आईए का जो एग्ज़ाम हुआ है उसमें पूछा गया था। इसका हम डिटेल डिस्कशन करेंगे आज। The software program which is compiled legally and is used free in referred as. एक ऐसा प्रोग्राम जिसे कानूनी तौर पर संकलित किया जा सकता है और आम तौर पर इसे निःशुल्क उपयोग में लिया जाता है, ऐसे एक सॉफ्टवेयर का नाम क्या होगा? फर्स्ट ऑप्शन है शेयरवेयर, फर्मवेयर, माइंडवेयर और पब्लिक डोमेन। तो हमें पहले तो ये चारों ऑप्शन पता होने चाहिए और देन हम हमारे आंसर को टिक करेंगे। शेयरवेयर क्या होता है? शेयरवेयर एक तरह का प्रोप्राइटरी सॉफ्टवेयर है। प्रोप्राइटरी का मतलब होता है कि वो किसी ना किसी बंदे की प्रॉपर्टी है, इसे फ्री यूज़ करने के लिए दिया जाता है यूज़र को। और नंबर थर्ड पॉइंट पे आपको समझ आ जाएगा कि हमें जो सॉफ्टवेयर ट्रायल वर्जन के लिए मिलते हैं, जिनको हम थोड़े टाइम यूज़ में ले सकते हैं, हमें कुछ ऑप्शन मिलते हैं उसमें जिनका उपयोग हम करते हैं, बट उसके जो एडवांस सेटिंग होती है, एडवांस जो उसमें ऑप्शन होते हैं, उनकी एक्सेस हमें नहीं मिलती। और हम उसके ऊपर जैसे ही क्लिक करेंगे तो हमें एक वार्निंग मैसेज दिखता है कि अगर आपको इसके एडवांस्ड सारे फीचर को यूज़ करना है तो आप इस सॉफ्टवेयर को परचेज़ करें। ऐसे सॉफ्टवेयर को हम बोलते हैं शेयरवेयर। हमारे आसपास ही अगर हम एग्जांपल लें तो एडोबी का आपने पीडीएफ रीडर देखा होगा, उसमें अगर आपको नॉर्मल पीडीएफ को ओपन करना है और नॉर्मल काम करने हैं बिल्कुल, तो आप क्या है उसका ट्रायल वर्जन ले सकते हो। बट अगर आपको एडोबी रीडर ने जितने भी अपने अच्छे एडवांस ऑप्शन दे रखे हैं, इस पीडीएफ को आप एडिट कर सकते हो, इसमें डेटा को ऐड कर सकते हो। ये ऑप्शन हमें कब मिलेंगे? जब हम इसका सॉफ्टवेयर परचेज कर लें। ऐसे सॉफ्टवेयर को बोला जाता है शेयरवेयर। सेकंड चीज़, फर्मवेयर क्या होती है? फर्मवेयर देखो होते हैं एम्बेडेड सॉफ्टवेयर। ऐसी डिवाइसेस जिनके अंदर सॉफ्टवेयर अटैच होके मिलता है उसे बोलते हैं फर्मवेयर सॉफ्टवेयर। ये किस तरह की मशीनों में लगे हुए होते हैं? जैसे हमारी वॉशिंग मशीन, डिजिटल वॉच जो हम यूज़ करते हैं, उसमें चिप होती है, चिप के ऊपर उस प्रोग्राम को परमानेंटली सेव कर दिया जाता है। प्रोग्राम में दिए गए इंस्ट्रक्शन के हिसाब से वो मशीन अपने फंक्शन को करती रहती है। ये टर्म्स आपको बहुत सारी जगह देखने को मिलती है, आप इनको अलग से नोट डाउन कर लें ताकि इनमें कोई कंफ्यूजन नहीं रहे। इसमें ट्रैफिक की लाइट्स भी हो सकती है। ट्रैफिक की लाइट उसको पता है कि 60 सेकंड के बाद मुझे रेड करना है, 60 सेकंड के बाद मुझे ग्रीन करना है, तो उसमें एक पर्टिकुलर प्रोग्राम फिक्स है और वो प्रोग्राम अपने साठ साठ सेकंड के बाद में फंक्शन को बदलता रहता है। यहाँ पे ये जो सॉफ्टवेयर होता है, प्रोग्राम होता है, वो उस एक चिप के ऊपर सेव होता है, उसे डिलीट नहीं किया जा सकता। कंप्यूटर की बात करें तो आपने बायोस का नाम सुना होगा। कंप्यूटर को ऑन करने के लिए हमें बायोस प्रोग्राम की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, जो होता है रोम मेमोरी के अंदर। बायोस सेव कहाँ होता है? तो ये हार्ड डिस्क में नहीं होता, ये होता है रोम में। और रोम आपको पता है परमानेंट मेमोरी है, डिलीट नहीं होता इसका डेटा लाइट जाने पर या किसी भी रिवर्स कंडीशन में। नेक्स्ट ऑप्शन हम देखेंगे माइंडवेयर क्या होता है। माइंडवेयर नाम से एक कंपनी भी है जो सॉफ्टवेयर बनाती है।
और हार्डवेयर मैन्युफैक्चरिंग भी करती है। हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर के ऊपर ये काम करती है। और आपको इसके नाम से एक चीज़ ध्यान रखनी है कि माइंडवेयर कंपनी ने एक कंप्यूटर गेम बनाया था 2002 के अंदर। वो गेम बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हुआ था, मोस्टली अमेरिका के अंदर। इस गेम का नाम आपको ध्यान रखना है। इसने जो अपना पहला गेम बनाया था उसका नाम था कोल्ड वॉर, और ये ज़्यादा फेमस भी कहाँ हुआ था? अमेरिका साइड में ही हुआ था। ये कंपनी 2011 के अंदर ही बंद हो गई थी। एक माइंडवेयर के नाम से मुझे एक कंपनी भी मिली इंटरनेट पे जो हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर की मैन्युफैक्चरिंग भी करती है। तो माइंडवेयर के नाम से कोई भी सॉफ्टवेयर नहीं होता, मोस्टली हमें ध्यान रखना है ये कोई ना कोई कंपनी का नाम है। फिर आता है पब्लिक डोमेन। तो ये चारों ऑप्शन इतने शानदार है कि पब्लिक डोमेन पे कोई क्लिक नहीं करेगा अगर आपको सही क्वेश्चन नहीं पता। पब्लिक डोमेन में देखो क्या होता है। पब्लिक डोमेन में ऐसे सॉफ्टवेयर हम लेते हैं जिनके ऊपर कोई लीगल राइट्स नहीं होता, कोई कॉपीराइट नहीं होता। उसको अगर हम एडिट करना चाहें, सॉफ्टवेयर को हम अपने हिसाब से, अपने काम के हिसाब से उसको बदलना चाहें तो वो हम कर सकते हैं। ठीक है, वो यहाँ पे मैंने लिख भी दिया। इट इज़ फ्री, एक तो आपको ये फ्री में मिलेगा, इसका आपको सोर्स कोड भी मिलता है। सोर्स कोड मतलब जिस प्रोग्रामर ने इसको लिखा है वो प्रोग्राम आपको दे दिया जाता है ओरिजिनल, उसे हम बोलते हैं सोर्स कोड। इसे पब्लिकली हम मॉडिफाइड भी कर सकते हैं, किसी और को बेच भी सकते हैं और डिस्ट्रीब्यूट भी कर सकते हैं। मतलब अगर हम यूज़ कर रहे हैं, हम हमारे फ्रेंड्स को भी दे सकते हैं, हमारे अगर साथ में लोग काम कर रहे हैं हम उनके साथ भी इसको शेयर कर सकते हैं। और इसके लिए आपके ऊपर कोई नॉर्म रेस्ट्रिक्शन नहीं लगाई जाती। बट ऐसे सॉफ्टवेयर होते कौन से हैं पब्लिक डोमेन वाले? अब इसमें जो सबसे पॉपुलर नाम हम सुनते हैं ना वो है लाइनेक्स। लाइनेक्स एक ऑपरेटिंग सिस्टम है। इसका जो सोर्स कोड है वो हमें मिल जाता है फ्री में, हमें उसके लिए अलग से पैसे नहीं देने पड़ते। किसी भी प्रोग्राम का सोर्स कोड मिलने से हम उसमें कोई भी चेंजेस कर सकते हैं हमारे यूज़ के अकॉर्डिंग। सेकंड, ओपन सोर्स और फ्री सॉफ्टवेयर जो पब्लिक डोमेन के अंदर आता है उसमें आता है अपाचे। अपाचे देखो क्या है, H T T P server project है ये। ये free open source web server है। मतलब अगर आप अपने कंप्यूटर को एज अ सर्वर बनाना चाहते हो तो आप इस सॉफ्टवेयर का यूज़ कर सकते हो। फायरफॉक्स आपने नाम सुना हुआ है, एक वेब ब्राउज़र है ये जो हमें फ्री में दिया जाता है। और माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के नाम से जो आप सॉफ्टवेयर यूज़ करते हो उसमें वर्ड, पावर पॉइंट, एक्सेल सारे आते हैं। वैसे ही एक के ऑफिस करके भी आता है। एम एस ऑफिस को अगर आप यूज़ करते हो आपको उसके लिए पेमेंट देना पड़ता है, बट हम मोस्टली उसका क्रैक वर्जन यूज़ करते हैं और हमें पता ही नहीं होता कि हमें उसका पेमेंट भी करना है। बट लीगली हमें उसे यूज़ नहीं करना चाहिए, बट हमारे जो नॉर्मल यूज़ है उसमें हम उसे यूज़ कर लेते हैं। के ऑफिस अगर आप यूज़ करोगे तो ये आपको फ्री में ही उपलब्ध है मार्केट में।
बट इतना यूज़ नहीं लिया जाता ये हमारे द्वारा। एक आता है ईमेल क्लाइंट। जैसे जीमेल है उस तरीके से ही ईमेल का मेंटेनेंस करना, ईमेल को अरेंज करके रखना, ये सारा इस सॉफ्टवेयर का काम है। आप इसको भी यूज़ कर सकते हो। ये फ्री ओपन सोर्स एक सॉफ्टवेयर हमें उपलब्ध है। अपाचे ने ही एक ओपन ऑफिस के नाम से भी निकाला था। मतलब ऑफिस में आप वो समझ लेना कि वर्ड, पावर पॉइंट, एक्सेल, वो सब चीज़ें ही इनमें आ जाती हैं। जीमेल की तरह ही एक स्क्वायरल मेल भी आती है, ये भी फ्री ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है। इन ऑप्शन में जो सबसे परफेक्ट ऑप्शन होगा वो हमारा होगा option number D. Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ में।